हे गाइस, क्या हाल है आप सभी के? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। Guys this is CA Prabhjot और मैं आपका Prabhjot Singh Classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे? आज की इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि सर जो हमारा सीए का न्यू सिलेबस है, क्या वो हमारे मई 2023 अटेम्प्ट के लिए एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा, कि बहुत सारे स्टूडेंट्स की ना यही टाइप की क्वेरीज आ रही थी। क्लियर है? यही हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए अब हम यहाँ पे इसको स्टार्ट करते हैं, लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले आप सर इस वीडियो को लाइक करके अपनी अटेंडेंस जरूर मार्क कर दें, ठीक है ना। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो सर मई 2023 अटेम्प्ट के लिए क्या हमारा जो न्यू सिलेबस है जो कि अभी आने वाला है, जो कि अभी आया नहीं है, उसके रिगार्डिंग में अभी कोई भी अनाउंसमेंट हमारे इंस्टीट्यूट ने नहीं की है। तो सर जो अभी न्यू सिलेबस हमारा आएगा वो भी पता नहीं है कब आएगा। तो सर क्या वो हमारे मई 2023 अटेम्प्ट के लिए एप्लीकेबल होगा? The answer is no बच्चे, बिल्कुल भी एप्लीकेबल नहीं होगा। क्लियर है? मई 2023 के लिए जो भी हमारा एग्जिस्टिंग सिलेबस है वो ही एप्लीकेबल होगा। सो अगर आप CA INTER के या मैं कहूँ इवन सीए फाइनल के स्टूडेंट हैं तो भी आपको एग्जिस्टिंग सिलेबस के अकॉर्डिंगली ही मई 2023 अटेम्प्ट के लिए तैयारी करनी चाहिए, ठीक है ना। देखो अगर आपका मई 2023 में अटेम्प्ट है तो मैं यही कहूँगा आप ना बिल्कुल भी अपना टाइम वेस्ट ना करें, जो एग्जिस्टिंग सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंगली मई 2023 अटेम्प्ट की अपनी तैयारी करें। अगर आपको लगता है आपने क्लासेस करनी है तो आप क्लासेस भी कर लें, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि एग्जिस्टिंग सिलेबस ही आपके लिए एप्लीकेबल होगा मई 2023 अटेम्प्ट के लिए। क्लियर है? तो चाहे आप CA INTER के या इवन सीए फाइनल के स्टूडेंट हैं तो मई 2023 अटेम्प्ट के लिए आपके पास एग्जिस्टिंग सिलेबस ही एप्लीकेबल होगा। क्लियर है? अब सर न्यू सिलेबस कब आएगा, वो कब एप्लीकेबल होगा, तो वो सारी चीज़ें जब भी आएंगी हमारा इंस्टीट्यूट अनाउंस करेगा, तो मैं आपको उसके रिगार्डिंग में अपडेट प्रोवाइड कर दूंगा। बस आप एक काम करो, ये जो हमारा यूट्यूब का चैनल है इसको सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन प्रेस कर दो, और इवन हमारा सर एक टेलीग्राम का चैनल भी है, उसका भी लिंक मैं आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप सर उसको भी जरूर ज्वाइन करके रखो और उसकी भी नोटिफिकेशन ऑन करो, ठीक है ना। तो मैं आपको इसके रिगार्डिंग में जो भी अपडेट होंगी मैं आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दूंगा। क्लियर है? तो अब हम यहाँ पे इस वीडियो को एंड करते हैं, इस वीडियो में इतना ही। अब हम यहाँ पे इस वीडियो को एंड करते हैं। तो thank you very much for watching this video.